सुनील सर, मैं आपको आज केमिस्ट्री ग्यारह के अध्ययन में आज वीडियो नंबर तीन को जा रहे अध्ययन करने के लिए मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप इसमें। आज का जो टॉपिक की शुरुआत होगी वह होगा सार्थक अंक अंक जिसको हम लोग सिग्निफिकेंस फिगर कहते हैं। देखिए, बढ़िया से आप देखेंगे, समझने का प्रयास करते हैं क्या होता है। देखिए, उपयुक्त विवरण में से यह निष्कर्ष निकलता है कि किसी मापन के परिणाम को व्यक्त करने वाला अंतिम अंक सदैव अनिश्चित रहता है, शिष्य अन्य अंक निश्चित होते हैं। इस प्रकार मापन राशि में निश्चित तथा अनिश्चित दोनों अंक होते हैं। मापी गई भौतिक राशि, मापी गई जो भौतिक राशि है उसकी बात कर रहा है, तो कह रहा है कि मापी गई भौतिक राशि में अंकों की कुल संख्या को सार्थक अंक कहते हैं। याद करो, छोटा सा डेफिनेशन है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, यानी मापी गई भौतिक राशि में अंकों की कुल संख्या को सार्थक अंक कहते हैं। तो आइए कुछ उदाहरण देखते हैं और आप बताएं, बताने का भी प्रयास करेंगे कि कितना सार्थक अंक होगा, कोई अंक होगा तो उसका सार्थक अंक कैसे होगा। देखते हैं, देखिए उदाहरण से समानता। देखिए भौतिक राशि मान लीजिए कि एक ही दशमलव पाँच सेंटीमीटर में तीन सार्थक अंक होंगे। काउंट करो, तीन अंक है ना, दो एक पाँच, तीन अंक हो रहे हैं पूरा काउंट करने पर, तो इसमें सार्थक अंक कितने हो जाएंगे, तीन। अच्छा, दो दशमलव एक है तथा पाँच है, प्रथम दो अंक अर्थात दो तथा एक निश्चित है, जबकि अंतिम अंक पाँच अनिश्चित है, क्योंकि दो, क्योंकि दी गई मापिक राशि जीरो प्लस माइनस एक के अनिश्चित है, अर्थात इसका सही मान एक ही दशमलव चार सेंटीमीटर तथा एक ही दशमलव छः सेंटीमीटर के बीच होना चाहिए। ये ध्यान रखने योग्य है कि विभिन्न प्रकार के व्यक्त तो इस तरीके का हम लोग सार्थक अंक बता सकते हैं और अलग-अलग जो होते हैं। जरा देखिए, अगर पंद्रह सेंटीमीटर की हम लोग बात करें तो इसमें दो सार्थक अंक होंगे क्योंकि पंद्रह है। और इसी प्रकार से अगर आप बात करते हैं तो इस तरीके से सार्थक अंक बता सकते हैं। चलिए कुछ तो अगर सौ में कहूँ तो चाहे दो सौ कहूँ तभी तभी आप सार्थक अंक गिन के बता सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छी बात होगी कि सार्थक अंक के निर्धारण के कुछ नियम होते हैं। सबसे पहले इसको जानना बेहद जरूरी है। तो देखते हैं कैसे आप इसको बताएं। तो सार्थक अंक के निर्धारण के नियम, नियम एक, सभी गैर शून्य अंक सार्थक होते हैं। गैर शून्य का मतलब शून्य नहीं होना चाहिए, शून्य को छोड़ करके एक दो तीन चार पाँच छः जो भी होना चाहिए। देख रहे हैं ना, सभी दिखा रहा है कि सभी गैर शून्य अंक सार्थक होते हैं। लेकिन बात होती है कि आखिर गैर शून्य क्या होता है, गैर शून्य अंक क्या होता है। तो मैंने कहा ना, शून्य को छोड़ करके जितने भी अंक होंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ तक, वो सब आपके गैर शून्य अंक कहलाते हैं। तो देखिए, तो जितने भी गैर शून्य अंक होते हैं, यानी शून्य नहीं है, वो सार्थक अंक कहलाते हैं। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सौ छियालीस में सार्थक अंक की संख्या कितनी होगी? तीन, क्योंकि एक भी शून्य नहीं है। यहाँ पर पंद्रह दशमलव छः एक है, कितने अंक हो रहे हैं? काउंट करोगे चार, इसलिए इसमें सार्थक अंकों की संख्या कितनी होगी? चार। और दूसरा सोलह दशमलव चार पाँच छः कितने हो रहे हैं? छः, तो इसमें सार्थक अंक की संख्या कितनी होगी? छः। सार्थक अंकों को गिनती करते समय दशमलव को नहीं गिना जाता है। दशमलव कहीं भी रहे उसे कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ अंक पर ध्यान देना है और ये देखना है कि कितने अंक होते हैं, चार होते हैं कि पाँच होते हैं। सिर्फ अंक गिन करके हम लोग लिख सकते हैं, उतना सार्थक अंक होता है, याद करो। तो इस तरीके से देखिए, नियम नंबर दो क्या कहता है? दी गई भौतिक राशि में प्रथम गैर शून्य अंक के बाएं उपस्थित शून्य सार्थक नहीं होते। बाएं जो प्रथम अंक होगा उसके बाएं जितने भी शून्य होंगे उसको सार्थक अंक में नहीं गिनेंगे। देखिए जरा, आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पर है जीरो दशमलव पाँच छः, तो पाँच है, इसके पहले एक जीरो है, आप इसको जीरो का नहीं गिनोगे, केवल दो ही सार्थक अंक होंगे। देख रहे हैं ना, क्योंकि पाँच छः ही गिना गया है। पाँच बाएं का पहला अंक है पाँच जो देख रहे हैं, इसके पीछे वाला जो अंक जो जीरो होगा काउंट नहीं किया जाएगा, केवल पाँच छः ही काउंट किया जाएगा। तो इधर देखिए जीरो दशमलव जीरो पाँच छः, इसमें भी सार्थक अंक दो होगा, क्योंकि जो पाँच है, पाँच के पहले जो जीरो है उसको काउंट नहीं किया जाएगा। आगे भी देख सकते हैं जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन एक दो, इसमें सार्थक अंक तीन होगा, क्योंकि यहाँ पर तीन अंक है, तीन के पहले जो जीरो उसको काउंट नहीं किया जाता है। और भी देख रहे हैं जीरो दशमलव जीरो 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 जो चार है केवल एक होगा, क्योंकि इसमें भी चार के पहले जितने भी जीरो होंगे वो सार्थक अंक में काउंट नहीं किए जाएंगे। याद करते हैं, सारा चीज़ आपको आना चाहिए। चलिए कुछ और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नियम नंबर थ्री के पास। तीन नियम कहता है कि दशमलव के दाईं ओर उपस्थित शून्य सार्थक होते हैं, बाईं ओर तो नहीं होते हैं, अभी पीछे नियम हमने पढ़ा, लेकिन कोई भी अंक होगा उसके दाहिने ओर जितने जीरो होते हैं सबको हम लोग सार्थक अंक में गिनते हैं। यानी दशमलव के दाईं ओर उपस्थित शून्य सार्थक होते हैं। जैसे पंद्रह दशमलव जीरो है तो तीन, क्योंकि दशमलव के दाहिने ओर जीरो है, या पंद्रह दशमलव जीरो जीरो में चार, क्योंकि दशमलव के बाद दो जीरो है, तथा पंद्रह दशमलव पाँच पाँच जीरो में तीन, क्योंकि पाँच इसमें उपस्थित है। चार नंबर, दो गैर शून्य अंकों के बीच उपस्थित शून्य सार्थक होते हैं। देख रहे हैं ना, समझना, दो गैर शून्य अंकों के बीच उपस्थित शून्य सार्थक होता है।
छः दशमलव जीरो आठ, तो आठ और छः के बीच में जो जीरो है इसको भी सार्थक अंक में काउंट करेंगे, पूरा तीन हो जाएगा। एक दशमलव जीरो जीरो सात सेंटीमीटर में इसको भी काउंट करेंगे चार, पंद्रह दशमलव जीरो दो छः में काउंट करेंगे आप इसको तो पाँच हो जाएगा, पाँच सार्थक अंक होंगे। तो इस तरीके से अगर आपसे मैं पूछूं तो, तो आप बता सकते हैं। चलिए एक और टॉपिक आता है जिसका नाम होता है चरघातांकीय संकेत या वैज्ञानिक संकेत। यानी देखिए जब हम लोग, थोड़ा सा मैं आपको डिफिनेशन बता देता हूँ, जान लीजिए। जब कोई भी अंक होगा और उससे बाईं ओर के पहले अंक के बाद दशमलव अगर लगा देते हैं तो उसी को हम लोग वैज्ञानिक संकेत कहते हैं। याद करो, जब कोई भी संख्या हो और उसके बाईं ओर के पहले अंक के पास अगर दशमलव लगा देते हैं तो उसे वैज्ञानिक संकेत में कहा जाता है। याद करो, उसी को हम लोग वैज्ञानिक संकेत कहते हैं। कब? जब दशमलव बाईं ओर के पास लगा दिया जाता है तब। ओके, इसका नियम क्या होता है थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ। नियम में आप क्या लिख सकते हैं, देखिए नियम कहता है एन गुणे दस के पावर एन। याद करो ये कैपिटल एन है ना, कैपिटल एन गुणे दस के पावर एन। अब होता क्या है देखिए, यही है वैज्ञानिक संकेत लिखने का सूत्र। याद करो एन गुणे दस के पावर एन, ये होता क्या है थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। जहाँ कैपिटल एन वह संख्या है जिसमें दशमलव के बाईं ओर केवल एक गैर शून्य अंक होता है। दशमलव के बाईं ओर केवल एक ही अंक होना चाहिए और यह एक पूर्णांक होता है। ठीक है, अब जरा देखिए एक चीज इसमें लिखा गया है कि एन में उपस्थित सार्थक अंकों की संख्या दी गई राशि के सार्थक अंक माने जाते हैं। राशि 1200 सेंटीमीटर को व्यक्त करना है बाबू, तो ध्यान देना। तो एक दशमलव दो गुना दस के पावर तीन सेंटीमीटर के रूप में ही व्यक्त कर सकते हैं। इसमें केवल दो यानी एक तथा दो सार्थक अंक है। इससे यह भी इंगित होता है कि मापन केवल दो सार्थक अंक के लिए होता है, यानी दस के ऊपर जो घात होता है उसको हम लोग नहीं गिनते हैं सार्थक अंक में। केवल जो अंक होगा उसी को सार्थक अंक में गिनते हैं। दस के ऊपर जो घात होता है उसे हम लोग सार्थक अंक में नहीं गिनते हैं। बात समझे? एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, चलिए अभी आप एग्जाम्पल से समझेंगे तो समझ जाएंगे कि आखिर वैज्ञानिक संकेत के रूप में कैसे लिखा जाता है। ये सारे चीज़ें हैं ना, बड़ी ही ध्यान से देखने का प्रयास कीजिएगा। चलिए समझते हैं। देखिए उदाहरण आपका है, उदाहरण एक दशमलव पाँच है, जिसमें कहता है आपका कि निम्नलिखित राशियों को वैज्ञानिक संकेतक के द्वारा व्यक्त कीजिए। पहला आपका है पंद्रह के आगे चार जीरो दिया गया है ग्राम। दूसरा है जीरो दशमलव जीरो जीरो छः चार सेंटीमीटर। तीसरा है जीरो दशमलव जीरो पाँच नौ मीटर। याद करते हैं। एक चीज़ मैं बता दूं, देर देखिए ये पंद्रह बनाकर चार गो जीरो है तो दशमलव कहीं नहीं है तो यहाँ पर है, याद करो।
अंतिम दशमलव है। इस दशमलव को उठा करके एक के पास हम लोग लेकर के आएँगे। चलिए, हमने तो एक दशमलव पाँच लिख दिया, लेकिन कितने अंक लेके गए? तो पाँच अंक लेके इधर जा रहे हैं, दाहिने से बाईं तरफ पाँच अंक लेके जा रहे हैं, इसलिए गुणे दस के ऊपर पाँच लिखना पड़ेगा। जितने अंक आप पीछे जाएंगे, समझिए बात को, उतना आपके दस के ऊपर घात लगा के लिखना पड़ेगा। आप पाँच अंक लेके जा रहे हैं तो दस के ऊपर पाँच लगा कर लिखना पड़ेगा। ये बात आपको आना चाहिए। ओके, समझ गए होंगे। और आपने नियम भी यही तो कहा है कि पहले अंक के पास हम लोग दशमलव लगा करके तब लिखते हैं, और वही बात यहाँ पर आ रहा है। समझिए बात को। अच्छा, सेकेंड में आप जो देख रहे हैं उसका लिखा गया है यहाँ पर जीरो दशमलव जीरो जीरो छः चार सेंटीमीटर, इसको भी आप दशमलव उठा करके छः के पास लेकर के आना पड़ेगा। कितने अंक? तीन अंक लेकर आ रहे हैं तो छः दशमलव चार तो होगा, गुणे दस के पावर माइनस तीन। उल्टा जा रहे हैं ना, उल्टा जा रहे हैं, बाएं से दाएं जाएंगे। जब बाएं से दाएं जाते हैं उल्टा होता है, दस के पावर माइनस तीन लिखेंगे। तीन अंक लेकर जा रहे हैं, दो जीरो है, एक छः है, इसीलिए आप यहाँ पर लिख रहे हैं। अच्छा, इसी में के तीसरा नंबर सवाल भी हम लोग देख लेते हैं। दिया गया जीरो दशमलव जीरो पाँच नौ, कितने अंक लेकर आ रहे हैं इधर? दो अंक लेकर आ रहे हैं, इसीलिए आप पाँच दशमलव नौ जीरो नहीं लिखते हैं, छोड़ देते हैं। याद रखेंगे कोई महत्व ही नहीं रह जाता है, दशमलव जब बाईं ओर के पहले अंक के पास आ जाता है तो पाँच दशमलव नौ गुणे दस के पावर माइनस दो, क्योंकि आपने दो अंक तक लेकर आया इसलिए लिखते हैं। समझ गए होंगे। यही है वैज्ञानिक संकेत लिखने का नियम। आइए उदाहरण नंबर एक दशमलव छः के पास हम लोग चलते हैं। देखिए उदाहरण एक दशमलव छः के पास निम्नलिखित नियतांकों में सार्थक अंक को ज्ञात करना। अभी जस्ट आप पढ़ करके आए हैं, लेकिन आपको फिर बता देना है कि आखिर इसमें सार्थक अंकों की संख्या होगी कितनी। फर्स्ट आप देख रहे हैं छः दशमलव छः दो छः गुणे दस के पावर माइनस चौंतीस जूल सेकेंड, यह प्लांक नियतांक जिसको आप आगे पढ़ेंगे यह से डिनोट करते हैं। दूसरा आपका है छः दशमलव जीरो दो गुणे दस के पावर तेईस अवगाद्रो संख्या का मान है जिसको कैपिटल एन से प्रदर्शित करते हैं। एक दशमलव जीरो नौ सात गुणे दस के पावर पाँच सेंटीमीटर प्रति सेंटीमीटर रिडवर्ड नियतांक जिसको आप कैपिटल आर से प्रदर्शित करते हैं। और पाँच दशमलव दो नौ गुणे दस के पावर माइनस नौ सेंटीमीटर एच के प्रथम बोर त्रिज्या। एक चीज़ मैं आपको पहले ही बता देता हूँ कि दस के ऊपर जितने घात होते हैं उसको हम लोग सार्थक अंक में नहीं गिनते हैं। याद करो, दस के ऊपर जितने घात होंगे उसको हम लोग सार्थक अंक में नहीं गिनते हैं, ये आपको मालूम होना चाहिए। आप समझिए जरा, देखिए छः दशमलव छः, पहला सवाल से अब हल करते हैं। छः दशमलव छः दो पाँच गुणा दस के पार जो माइनस चौंतीस देखते हैं, इसमें चार सार्थक अंक होंगे, क्योंकि दस के ऊपर जो माइनस चौंतीस को नहीं गिनते हैं, पूरा आप देखते हैं चार अंक इसमें है, छः दशमलव छः दो छः। दशमलव कहीं भी है उससे कोई मतलब नहीं, फिर केवल आपको अंक गिनना है, चार इसमें आप बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद से आपका अवगाद्रो संख्या, जिसमें छः दशमलव जीरो दो गुणे दस के पावर तेईस, इसमें आपको सार्थक अंक गिनना है, तीन आप देख रहे हैं यहाँ पर है, छः दशमलव जीरो दो गुणे तीन आपके सार्थक अंक है। तीसरा नंबर आपका है रिडवर्ड नियतांक, जिसका मान आप देख रहे हैं एक दशमलव जीरो नौ सात गुणे दस के पावर पाँच, कितने सार्थक अंक होंगे? चार, इतने सार्थक, एक दशमलव जीरो नौ सात, चार सार्थक अंक होंगे। यच की प्रथम बोर त्रिज्या पाँच दशमलव दो नौ गुणे दस के पावर माइनस नौ, कितने सार्थक होंगे? इसमें मात्र तीन अंक हैं, तो इसमें तीन सार्थक अंक होंगे। ये सब आना चाहिए आपको, समझिए जरा बात को, ठीक है। अब कुछ बातें और होती है, तो इस तरीके से अगर ये पूछा जाता है तो इस सारे चीज़ों को आप बता सकते हैं। हम्म, देखिए अब जो आते हैं हम लोग नेक्स्ट पर चलते हैं और क्या दिखा रहा है इसके बारे में थोड़ा हम लोग जान लेते हैं। अब एक चीज़ आता है जिसका नाम होता है कि संख्याओं का, जो संख्याएं हैं, संख्याओं का निरंतर परिसीमा, इसके बारे में आज हम लोग को पढ़ना है। देखिए इसमें पहला आपको एक बात बता दें, यदि धारिता, याद करो, कह रहा है कि यदि धारिता अवस्था के अंतिम अंक के बाद आने वाला अंक पाँच से कम या पाँच के बराबर हो तो अंतिम धारिता अंक में परिवर्तन नहीं होता है। जैसे कोई संख्या है, अगर उसका अंतिम में पाँच है या पाँच से कम है तो उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। ज़रा देखिए एक एग्जाम्पल आपके सामने है। मान लीजिए कि गणना से परिणाम जो प्राप्त हुआ है पच्चीस दशमलव छः चार, पच्चीस दशमलव छः चार है। जब आप इसको सही क्रम में लिखेंगे ना तो जो चार होगा उसको छोड़ देंगे, क्योंकि अंतिम अंक जो है पाँच से कम है, छोड़ देंगे। केवल आंसर में पच्चीस दशमलव आप कितना लिख देंगे, छः लिख देंगे। तो ये बात होती है। एक बार फिर बता दूं कि अगर आप कोई भी अंक है अंतिम अगर पाँच हो या पाँच से कम हो तो हम उसे छोड़ देते हैं, सिर्फ उसके पहले वाले अंक लिखते हैं। एग्जाम्पल में पच्चीस दशमलव छः चार है, चार को छोड़ देंगे, केवल पच्चीस दशमलव छः लिखते हैं। चलिए अब हम लोग दूसरा नंबर भी देख लेते हैं कि यदि अंतिम धारिता अंक के बाद आने वाला अंक पाँच से अधिक हो तो धारिता अंतिम अंक में एक अंक बढ़ जाता है। जैसे एग्जाम्पल है पाँच दशमलव छः चार आठ। ओके, तनी याद करते हैं, अगर अंतिम अंक पाँच से अधिक है तो उसके अंत में एक जोड़ देते हैं।
चलिए उसके पहले वाले अंक में <clears throat> जैसा आप देख रहे हैं पाँच दशमलव छः चार आठ है, आठ छोड़ देंगे लेकिन पाँच से अधिक है तो चार में एक जोड़ देंगे तो देखिए इसका आंसर यहाँ पर दिखा रहा है कि पाँच दशमलव छः पाँच इसका आंसर आ जाएगा। कब? जब इसके अंतिम अंक पाँच से अधिक होगा तब उसके पहले में एक जोड़ देते हैं तो पाँच दशमलव छः पाँच आ जाता है। समझ रहे हैं? तो इस तरीके से जो आगे के टॉपिक होगी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे। धन्यवाद।